हेलो एवरीवन, मेरा नाम है शिवम तिवारी। आज हम बात करेंगे क्रिया शरीर पेपर वन की, जिसमें मॉडर्न मॉडर्न पे हम बात करेंगे। पहला चैप्टर है सेल बायोलॉजी, डाइजेशन और रेस्पायरेशन। इन तीनों का मिला के एन सी एस एम के अकॉर्डिंग तेईस नंबर का पेपर बनेगा। तो उसमें आज हम पहले सेल से पहला टॉपिक उठाएँगे, होम्योस्टेसिस। तो आज हम बात करेंगे होम्योस्टेसिस की। होम्योस्टेसिस दो वर्ड से मिलके बना होता है। पहला होता है होम्यो, होम्यो यानी लाइक, और स्टेटिस मतलब होता है स्टिल सेम, यानी जो एकदम सेम हो, जैसा पहले हो वैसा बाद में हो, कांस्टेंट मेंटेन करे, उसको कहते हैं होम्योस्टेसिस। इसकी डेफिनेशन होती है maintenance of a constant internal environment of the body, यानी बॉडी का जो इंटरनल एनवायरनमेंट है उसकी उसका कांस्टेंट मेंटेन रहे या टेम्परेचर सेम रहे। तो इसके लिए जो इंटरनल एनवायरनमेंट माना गया है वो ई सी एफ होता है, यानी extra cellular fluid. Homeostasis maintain करने के लिए जो इंटरनल एनवायरनमेंट माना गया वो होता है ई सी एफ। होम्योस्टेसिस जो टर्म है वो वॉल्टर कैनन नाम के साइंटिस्ट ने दी है। तो जो ई सी एफ होता है ना, ई सी एफ को मिलियो इंटीरियर टर्म दिया गया है क्लाउड बर्नार्ड के द्वारा। जो ई सी एफ है इसको इंटरनल एनवायरनमेंट माना गया है होम्योस्टेसिस को डिफाइन करने में। जो ई सी एफ आता है उसके अंदर वेस्कुलर में बात करेंगे तो ब्लड आता है और इंटरस्टिशियल फ्लूइड आता है, दो चीज़ें आती हैं इसमें ई सी एफ में। अब होम्योस्टेसिस होता क्या है, तो जैसे बॉडी की एक लिमिट होती है कि बॉडी का टेम्परेचर 37 डिग्री सेल्सियस रहेगा, तो ये तो वो कम होकर 35 डिग्री सेल्सियस होता है या तो बढ़ के 40 डिग्री सेल्सियस होता है। तो ये घट गया है तो उसको बढ़ाने के लिए यहाँ से फीडबैक जाएगा, बढ़ाने के लिए जाएगा फीडबैक 37 करने के लिए, और यह बढ़ गया है तो उसको घटाने के लिए फीडबैक जाएगा। तो ये जो काम करता है ना, ये जो प्रोसेस होती है, इसी को कहते हैं होम्योस्टेसिस। अब आगे उसके कंपोनेंट्स की बात, component of the homeostatic system, यानी जो ये प्रोसेस होती है ना, इसको काम करने के लिए जो कंपोनेंट रिस्पॉन्सिबल होते हैं या जो सिस्टम काम करता है, तो उसमें तीन होते हैं। पहला होता है सेंसर, सेंसर इसको और क्या कहते हैं, डिटेक्टर। यानी ये कोई भी जैसे कांस्टेंट टेम्परेचर था या तो उसमें डिस्टर्बेंस आया, तो डिस्टर्बेंस को जो है वो डिटेक्ट कौन करेगा, वो सेंसर करेगा। जैसे यहाँ पे नॉर्मल बॉडी थी, उसमें कोई भी आया डेविएशन, डेविएशन आया तो उसको डिटेक्ट किया सेंसर ने, फिर सेंसर इस सिग्नल को कंट्रोल सेंटर तक भेजेगा और कंट्रोल सेंटर पहले सिग्नल को चेक करेगा और फिर इफेक्टर की तरफ भेजेगा, और इफेक्टर करेक्ट करके फिर बॉडी का टेम्परेचर नॉर्मल कर देगा। तो तीन कंपोनेंट काम करते हैं, पहला सेंसर, दूसरा कंट्रोल सेंटर, तीसरा इफेक्टर।
अब आता है मैकेनिज्म। Homeostasis को काम करने के लिए दो मैकेनिज्म रिस्पॉन्सिबल होते हैं। पहला होता है निगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म और दूसरा होता है पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म। अब एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे। पहला जैसे पीएच है, ये पीएच सेवन है, ठीक है। अब ये तो सिक्स हो गई यानी पीएच घट गई, ये तो पीएच एट हो गई यानी पीएच बढ़ गई। तो जो घट गई है तो उसको बढ़ाने के लिए काम करेगा और जो बढ़ गई है उसको घटाने के लिए काम करेगा। तो ये जो होता है, ये वाला जो फीडबैक होगा वो होता है निगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म। यानी ये निगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म क्या करता है, कोई भी चीज़ यदि घट गई है तो उसको ये निगेटिव फीडबैक के थ्रू बढ़ा देगा, और यदि कोई भी चीज़ बढ़ी हुई है तो उसको निगेटिव फीडबैक के थ्रू घटा देगा, यानी रिवर्स करता है। प्रोसेस को रिवर्स करने का काम क्या करता है, निगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म करता है। जैसे थायरॉक्सिन हार्मोन होता है ना, तो ये हार्मोन का लेवल घटा हुआ है तो उसको निगेटिव फीडबैक के थ्रू बढ़ा दिया जाएगा। यदि हार्मोन का लेवल बढ़ा हुआ है तो उसको निगेटिव फीडबैक के थ्रू घटा दिया जाएगा। पर जो ये पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म है, ये भी तो एक्शन का है, टाइप है Homeostasis की, तो ये क्या काम करता है, ये प्रोसेस को रिवर्स नहीं करता। ये क्या काम करता है कि ये तो कोई भी चीज़ बढ़ी हुई है, जैसे कोई हार्मोन है या उसका लेवल बढ़ा हुआ है, जैसे ऑक्सीटोसिन हो गया का लेवल यदि बढ़ा है तो ये क्या करेगा, पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म और बढ़ाने का काम करेगा उसको, ठीक है। यानी ये प्रोसेस को रिवर्स नहीं करता, इसीलिए इसको कहते हैं कि ये Homeostasis को मेंटेन नहीं करता, ये सिर्फ किसी भी प्रोसेस को आगे बढ़ाने का काम करता है। ये पार्चुरेशन में इसलिए ज़रूरी होता है कि इसमें क्या होता है, जैसे डिलीवरी हो रही है बेबी की, तो उस समय ज़रूरी होता है इमरजेंसी कंडीशन में कि ऑक्सीटोसिन का हार्मोन, ऑक्सीटोसिन जो रिलीज़ हो रहा है उससे और ज़्यादा रिलीज़ होगा तो डिलीवरी बहुत जल्दी हो जाएगी। अब इनके टाइप को डिटेल में पढ़ेंगे। तो पहला है negative feedback mechanism. Negative feedback mechanism में इसका डिफिनीशन क्या होता है कि ये रिवर्स करता है, रिवर्स द प्रोसेस, यानी ये प्रोसेस को रिवर्स करने का काम कौन करता है, तो निगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म। कैसे काम करता है, जैसे कोई भी स्टिमुलस आया, ठीक है, यानी कोई भी डिस्टर्बेंस आया जिसने variable increase above the set point, यानी कोई भी जैसे सेट पॉइंट था दस, उसको इसने इंक्रीज कर दिया, यानी दस को कितना कर दिया, ग्यारह, तो ग्यारह पे इसमें क्या करेगा, निगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म काम करेगा और इनहिबिट कर देगा फॉर्मेशन ऑफ वेरिएबल। जैसे कोई भी स्टिमुलस आया यानी वेरिएबल आया, यानी एक्स वेरिएबल यदि आया तो उसने टेन को इंक्रीज करके कर दिया इलेवन, तो निगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म काम करेगा जो कि इनहिबिट करेगा किसको, वेरिएबल को, यानी एक्स को इनहिबिट करेगा, और जब एक्स इनहिबिट हो गया तो ये ग्यारह जो था वो फिर दस हो जाएगा। Variable lower below the set below, यानी नॉर्मल वैल्यू को अपनी गेन कर लेगा। तो ये कहलाता है निगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म। इसमें एग्जाम्पल के थ्रू समझे तो पहला एग्जाम्पल है हार्मोन सिक्रीशन। हार्मोन सिक्रीशन में क्या होता है, थायराइड रिलीजिंग हार्मोन जो कि हाइपोथैलेमस से रिलीज होता है, उसके बाद T S H and thyroid stimulating hormone जो कि पोस्टीरियर पिट्यूटरी से होता है। तो ये हार्मोन जो होता है हाइपोथैलेमस से टी आर एच, ये इसको स्टिमुलेट करता है कि टी एस एच रिलीज हो। टी एस एच के स्टिमुलस से क्या होता है, टी थ्री और टी फोर जो थायरॉक्सिन हार्मोन है वो रिलीज होते हैं थायराइड ग्लैंड से। तो ये, ये क्या काम करेगा, यदि यहाँ पे टी थ्री और टी फोर का लेवल ज़्यादा है तो ये इसको सिग्नल भेजेंगे और ये इसको भी सिग्नल भेजेंगे, यानी ये टी एस एच को भी सिग्नल भेजेंगे और टी आर एच को भी सिग्नल भेजेंगे, निगेटिव फीडबैक देंगे। तो यदि ये ज़्यादा है तो ये क्या हो जाएगा, इन सिग्नल के थ्रू, यानी यदि ये ज़्यादा हो गया है, टी थ्री और टी फोर ज़्यादा हो गया है तो ये इसको निगेटिव फीडबैक देंगे तो टी आर एच का सिक्रीशन या बनना बंद हो जाएगा। जब ये बंद हो जाएगा तो ये भी कम हो जाएगा, ये कम हो जाएगा तो इनका सिक्रीशन भी कम हो जाएगा, तो ये अपनी नॉर्मल वैल्यू को गेन कर लेंगे। और यदि टी थ्री और टी फोर का लेवल कम है तो भी ये सिग्नल टी एस एच को भेजेंगे और टी आर एच को भेजेंगे, निगेटिव फीडबैक जाएगा। तो यदि कम है तो इन्होंने सिग्नल भेजा कि भाई कम हो गया है तो मतलब इनका सिक्रीशन टी एस एच और टी आर एच का सिक्रीशन बढ़ जाएगा, और जब इनका सिक्रीशन बढ़ गया तो टी थ्री और टी फोर का सिक्रीशन भी बढ़ जाएगा। तो ये हो गया पहला एग्जाम्पल निगेटिव फीडबैक का। अब दूसरा एग्जाम्पल होता है पीएच और वॉल्यूम का। पीएच का मैंने पहले ही बताया कि यदि पीएच कम है तो उसको निगेटिव फीडबैक के थ्रू, सॉरी यदि पीएच ज़्यादा हुई है तो निगेटिव फीडबैक के थ्रू उसको घटा देगा, और यदि पीएच घट गई है तो उसको घट गई है यदि तो उसको बढ़ाने का काम करेगा negative feedback mechanism. Negative feedback mechanism same volume के साथ होता है, यानी ब्लड के साथ होता है। यदि खून की कमी हो गई है बॉडी पे तो उसको बढ़ाने के लिए, या बढ़ गया है तो कम करने के लिए, या इसे बॉडी वॉल्यूम बढ़ाने के लिए काम करेगा निगेटिव फीडबैक में। अब अगला एग्जाम्पल है निगेटिव फीडबैक का, अगला एग्जाम्पल है के प्लस और सोडियम प्लस। के प्लस और सोडियम प्लस क्या होता है, जो सेल होती है या बॉडी होती है उसमें दो प्रकार के फ्लूइड होते हैं। पहला होता है इंट्रासेलुलर फ्लूइड और दूसरा होता है एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड। तो जो इंट्रासेलुलर फ्लूइड होता है उसमें पोटेशियम का लेवल ज़्यादा होता है, जबकि जो एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड होता है उसमें सोडियम और कैल्शियम का लेवल ज़्यादा होता है। तो निगेटिव फीडबैक के थ्रू ही इनका लेवल मेंटेन होता है। यदि पोटेशियम की कमी हो गई है इंटरनल यानी एक इंट्रासेलुलर फ्लूइड में यदि पोटेशियम की कमी हो गई है तो उसको बढ़ाएंगे अपन निगेटिव फीडबैक के थ्रू, और यदि सोडियम की कमी हो गई है एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में तो उसको बढ़ाएंगे अपन निगेटिव फीडबैक के थ्रू। इसलिए ये इसका एग्जाम्पल है। उसके बाद बीपी रेगुलेशन में बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट होता है निगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म का। देखो बीपी रेगुलेशन में कैसे काम करता है। बीपी यदि कम हो गया है, बीपी कम हो गया है तो सिग्नल जाएगा बैरो रिसेप्टर, जो कि बैरो रिसेप्टर जो होता है वो कोरोनरी आर्टरी, कोरोनरी आर्टरी में प्रेजेंट होते हैं गले पे, है ना। तो यहाँ पे सिग्नल जाएगा, उसके बाद मेडुला पे सिग्नल जाएगा।
और बीपी बढ़ जाएगा। तो कम बीपी हुआ तो निगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म बैरो रिसेप्टर को हो गया, तो बैरो रिसेप्टर ने निगेटिव फीडबैक दिया मेडुला को और मेडुला ने बीपी बढ़ा दिया। सेम प्रोसेस इसके साथ भी होगी, यदि बीपी बढ़ गया है तो उसमें भी निगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म किसको जाएगा, बैरो रिसेप्टर को, और negative mechanism baro receptor negative feedback भेजेगा मेडुला को, मेडुला फिर बीपी को क्या कर देगा, कम कर देगा क्योंकि बढ़ा हुआ था। तो मेडुला सेंटर होता है बीपी कंट्रोल का। अब उसके बाद अगला और लास्ट एग्जांपल है वाटर बैलेंस कैसे करता है निगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म। देखो एक पानी, पानी है, ठीक है, बॉडी में पानी है, अब नॉर्मल में था पहले, ठीक, नॉर्मल है, अब ये वो बढ़ गया, वाटर लेवल बॉडी में बढ़ गया, तो यानी कोई भी स्टिमुलस नहीं आ, आ, मतलब पहले, पहले बात करते हैं अपन, आ, हाँ, यदि बॉडी में नॉर्मल वाटर है, ठीक है, वाटर लेवल है, यदि वाटर लेवल घट गया, घट गया है तो दो प्रोसेस होगी, पहला तो स्टिमुलस भेजा जाएगा और दूसरा थ्रस्ट यानी प्यास लगेगी। जब वाटर की कमी हो गई है बॉडी में तो प्यास लगेगी, प्यास लगेगी तो पानी पी लोगे तो वाटर इनटेक होगा, तो नॉर्मल लेवल मेंटेन किया जा सक-, जा सकता है, ठीक है। पानी की कमी हुई, पानी पी लो, मेंटेन। दूसरा क्या होगा कि स्टिमुलस भेजा जाएगा ओस्मो रिसेप्टर को, जो कि कहाँ पाया जाता है, हाइपोथैलेमस में। हाइपोथैलेमस में ऑस्मो रिसेप्टर जो होंगे वो स्टिमुलस भेजेंगे, क्यों, क्योंकि वाटर की हो गई है कमी। तो ये क्या करेगा, हाइपोथैलेमस जो रिलीज करेगा एडीएच हार्मोन, एडीएच हार्मोन का लेवल ये बढ़ा देगा, ठीक है। एडीएच जो होता है ये पिट्यूटरी ग्लैंड से रिलीज होता है, तो हाइपोथैलेमस सिग्नल देगा पिट्यूटरी को और पिट्यूटरी रिलीज कराएगा एडीएच को। और एडीएच जैसे ही ज़्यादा इंक्रीज होगा तो किडनी में वाटर रिटेंशन यानी वाटर का रीएब्जॉर्प्शन बहुत ज़्यादा होगा, तो इससे जब वाटर का रिटेंशन बढ़ गया तो वाटर लेवल फिर नॉर्मल हो जाएगा। तो पहला क्या मैंने बताया कि यदि बॉडी में नॉर्मल वाटर है, यदि उसकी कमी हो गई है तो पहला तो प्यास लगेगी, प्यास से अपन मेंटेन कर सकते हैं नॉर्मल लेवल। दूसरा स्टिमुलस ऑस्मो रिसेप्टर जो होंगे हाइपोथैलेमस में, वो वहाँ सिग्नल जाएगा, हाइपोथैलेमस पिट्यूटरी ग्लैंड को सिग्नल भेजेगा जो कि एडीएच रिलीज कराएगा। एडीएच किडनी में वाटर रिटेंशन को बढ़ाएगा जिससे नॉर्मल वाटर लेवल मेंटेन किया जा सकता है। अब बात करते हैं वाटर बैलेंस में यदि वाटर बढ़ गया है तो वाटर बढ़ गया है तो कोई स्टिमुलस क्या होगा, उसके अपोजिट जाएगा हाइपोथैलेमस के, ठीक है। हाइपोथैलेमस में जो है सिग्नल जाएगा कि तुम पिट्यूटरी को सिग्नल भेजो, पिट्यूटरी सिग्नल भे, को भेजेंगे, पिट्यूटरी क्या करेगा, एडीएच का सिक्रीशन कम कर देगा। जब एडीएच का सिक्रीशन कम कर देगा तो वाटर का रिटेंशन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। वाटर का रिटेंशन यदि कम हो गया तो पानी की जो अधिकता हो गई थी यानी वाटर लॉस ज़्यादा होने लगा, वाटर रिटेंशन या तो हो गया कम, तो यानी वाटर का लॉस हो गया ज़्यादा, बॉडी में वाटर लॉस ज़्यादा होने लगा। अब वाटर लॉस ज़्यादा होने लगा तो वाटर जब बहुत बढ़ गया था तो वाटर लॉस ज़्यादा कर दिया, यानी वाटर का नॉर्मल फिर नॉर्मेलिटी आ जाएगी वाटर में। उसी प्रकार ऐसा हो गया कि जब, अ, दूसरा तरीका क्या है कि पानी की यदि ज़्यादा हो, अधिकता हो गई है पानी में, अ, शरीर में, तो प्यास नहीं लगेगी या पानी नहीं पियेंगे। तो ये एग्जाम्पल हो गए निगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म की। अब बात करते हैं पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म। मैंने पहले बताया कि पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म जो होता है वो homeostasis को मेंटेन नहीं करता है। क्यों? क्योंकि ये प्रोसेस को रिवर्स नहीं करता। ये भी कोई भी एक प्रोसेस चल रही है तो उसको सेम डायरेक्शन में बढ़ाने का काम करता है। जैसे देखो, change positive intensity of the changes in same direction. Same direction में किसी भी चीज़ को पॉजिटिविटी बढ़ाता रहता है। जैसे यदि कोई भी चीज़ पाँच है, चार इसका नॉर्मल है, ठीक है, नॉर्मल चार है, यदि वो पाँच हो गई तो उसको ये और बढ़ा के छः कर देगा। ये क्या काम करता है? पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म। ये बहुत कॉमन नहीं है, बहुत रेयर होता है बॉडी पे। सबसे ज़्यादा कॉमन निगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म है। ये homeostasis को मेंटेन नहीं करता है क्योंकि ये कांस्टेंट टेम्परेचर को मेंटेन नहीं करता है। ये इमरजेंसी कंडीशन में ही हमेशा काम किया जाता है। पहला तो पार्चुरेशन में यानी बेबी डिलीवरी, और दूसरा ब्लड क्लॉटिंग, क्लॉटिंग, ठीक है। अब कैसे, पहला एग्जांपल इसका पार्चुरेशन रिफ्लेक्स कैसे होता है। जैसे ये हो गया, एक मिनट में बना, ये हो गया यूट्रस, ये हो गया वेजाइना या सर्विक्स, ठीक है, यहाँ पे हो गया सर्विक्स, ये हो गया बेबी। अब ये बेबी क्या करेगा, यहाँ पे बार बार टच करेगा तो इससे सर्विक्स जो होंगी, सर्विक्स की जो मेम्ब्रेन होगी वो स्ट्रेच होगी। ये स्ट्रेच होंगी तो ये जो मेम्ब्रेन होगी ये भेजेंगी सिग्नल हाइपोथैलेमस को, हाइपोथैलेमस सिग्नल भेजेगा पोस्टीरियर पिट्यूटरी को, जो कि रिलीज करेंगी ऑक्सीटोसिन। अब ऑक्सीटोसिन हार्मोन जो कर, क्या होगा, ये यूट्रस पे एक्ट करेगा और यूट्रस यानी यूट्रस और सर्विक्स पे एक्ट, एक्ट करेगा और जो यहाँ पे जो मूवमेंट होता है, वाइब्रेशन होता है, उसको और ज़्यादा इंक्रीज करेगा, यानी मेम्ब्रेन और स्ट्रेच होगी। फिर मेम्ब्रेन स्ट्रेच हुई, फिर मेम्ब्रेन स्ट्रेच हुई तो फिर हाइपोथैलेमस को सिग्नल गया, हाइपोथैलेमस ने पोस्टीरियर पिट्यूटरी को सिग्नल भेजा, पोस्टीरियर पिट्यूटरी ने ऑक्सीटोसिन फिर रिलीज किया और ऑक्सीटोसिन ने फिर यूट्रस पे एक्ट किया और फिर मेम्ब्रेन और ज़्यादा वाइब्रेट होगी या स्ट्रेच होगी, जिससे बेबी की डिलीवरी जल्दी होगी। ये कहलाता है पार्चुरेशन रिफ्लेक्स। इसमें पॉजिटिव जो फीडबैक मैकेनिज्म है ये काम करता है, यानी ये जितना बढ़ रहा है उसको और डबल करता जाएगा या बढ़ाता जाएगा। देखो यूट्रस हुआ कॉन्ट्रैक्शन, सर्विक्स स्ट्रेच हुआ, सर्विक्स स्ट्रेच हुआ तो हाइपोथैलेमस और पोस्टीरियर पिट्यूटरी के द्वारा कौन सा हार्मोन रिलीज हुआ? ऑक्सीटोसिन। ऑक्सीटोसिन क्या करेगा? फिर यूट्रस पे करेगा एक्ट, जिससे क्या होगी? फिर होगी स्ट्रेचिंग और ज़्यादा, और स्ट्रेचिंग ज़्यादा तो फिर ऑक्सीटोसिन का लेवल ज़्यादा, तो ऐसे ही करते करते बेबी हो जाएगा डिलीवर। दूसरा पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म का एग्जाम्पल है ब्लड क्लॉटिंग। ब्लड क्लॉटिंग में कैसे काम होता है, तो क्या होता है कि ब्लड क्लॉटिंग में जैसे ट्वेल्थ फैक्टर हो गया, ये, ये इलेवेंथ फैक्टर हो गया, फिर इलेवेंथ के बाद टेंथ काम नहीं करता, नाइन्थ फैक्टर काम करता है अभी। तो जैसे ये, अ, ट्वेल्थ ने किसको स्टिमुलेट किया? इलेवेंथ को। अब ये इलेवेंथ किसको स्टिमुलेट करेगा? ट्वेल्थ को। फिर ये नाइन्थ किसको करेगा? इलेवेंथ को। और नाइन्थ किसको करेगा? ट्वेल्थ को। तो इससे हो जाएगा ब्लड क्लॉटिंग। यानी ये, ये, ये एक दूसरे को स्टिमुलेट करता जाएंगे और ब्लड क्लॉट बनता जाएगा। तो ब्लड क्लॉटिंग की यदि इंजुरी हुई तो इंजुरी के बाद पह-, तीन जो मेन ब्लड क्लॉटिंग के स्टेप होती हैं, पहला क्या होता है? Formation of prothrombin activator. Prothrombin activator का फॉर्मेशन होता है। प्रोथ्रोम्बिन एक्टिवेटर का फॉर्मेशन जैसे ही हुआ तो वो क्या करता है? कन्वर्ट करता है प्रोथ्रोम्बिन को इंटू थ्रोम्बिन को, मतलब प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में कन्वर्ट करता है। अब ये जो थ्रोम्बिन होता है ये फिर पॉजिटिव रिफ्लेक्स भेजता है किसको? प्रोथ्रोम्बिन एक्टिवेटर को और फॉर्मेशन करने के लिए, ठीक है। तो ये और पॉजिटिव हुआ यानी और प्रोथ्रोम्बिन बने, और प्रोथ्रोम्बिन बने तो और प्रोथ्रोम्बिन किसमें कन्वर्ट होंगे? थ्रोम्बिन में। अब ये जो थ्रोम्बिन है वो उसके बाद तीसरी स्टेप क्या होती है? फाइब्रिनोजिन को फाइब्रिन में कन्वर्ट करता है। तो फाइब्रिनोजिन को जो फाइब्रिन में कन्वर्ट करता है तो ये फाइब्रिन जो बना वो फिर इसको सिग्नल भेजता है कि तुम और प्रोथ्रोम्बिन को किसमें कन्वर्ट करो? थ्रोम्बिन को। और ये सिग्नल इसको भी भेजता है कि प्रोथ्रोम्बिन एक्टिवेटर की फॉर्मेशन हो। यानी ये जो अपनी पिछली स्टेप होती है उसको और सिग्नल देते हैं कि तुम और ज़्यादा बनाओ जिससे प्रोसेस आगे बढ़ती जाए। तो जब ये फैब्रिन ऐसे ही बनता जाएगा लास्ट में ब्लड क्लॉट हो जाएगा। So thank you, I hope आपको पसंद आया होगा।